हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में सेफ मोड से बाहर कैसे एग्जिट करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टास्क मैनेजर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है रन न्यू टास्क, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टैप कर देना है M S C O N config. इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे ये विंडो ओपन हो जाएगा बैकग्राउंड में। इसके ऊपर आपको आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बूट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे बूट ऑप्शन दिख रहा है, इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे सेफ बूट आपको टिक लगा होगा, तो आपको क्या करना है, इसको अनटिक कर देना है। अनटिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद इस तरह से ये विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं सेफ मोड एग्जिट हो चुका है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.